डियर फ्रेंड्स, आपका Akshay Kosh चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसा जो है सॉल्यूशन लेकर के आई हूँ, जिसमें कि आप लोग इस क्वेश्चन को अगर सॉल्व करते हैं तो आप बहुत से बहुत अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। जैसे कि क्वेश्चन पेपर में प्रोज में सात लेसन हैं। सात वो लेसन कौन है? लेसन नेम और राइटर नेम मैंने दे दे दिए हैं। इस इस सेवन लेसन्स में से आठ मार्क्स का आपको एक एक पैसेज लिखना होता है, उसका रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन लिखना होता है। आपको ये पता होना चाहिए कि रेफरेंस के लिए टू मार्क्स अलॉटेड होते हैं, कॉन्टेक्स्ट के लिए टू मार्क्स अलॉटेड होते हैं और एक्सप्लेनेशन के लिए फोर मार्क्स अलॉटेड होते हैं। अब हमें आप लोगों को एक विशेष बात ये बतानी है कि आप इस एट मार्क्स के क्वेश्चन को बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि इस एट मार्क्स में आप बस थोड़ी सी मेहनत करेंगे, पाँच मिनट मेहनत करेंगे, आपका ये एट मार्क्स का क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे मार्क्स आ जाएंगे कि एट में एट मार्क्स आ जाते हैं। अब आप लोगों को क्या है, सबसे पहले आपको लेसन नेम और राइटर नेम याद कर लेना है। जैसे फर्स्ट लेसन है हमारा a girl with a basket, writer name है William C Douglas. Second lesson है आ फेलो ट्रेवलर, इसके राइटर हैं A G Gardiner. Third lesson है the secret of health success and power, इसके लेखक हैं जेम्स आलेन। फोर्थ लेसन है द होम कमिंग, इसके लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर। फाइव लेसन है I am John's heart, इसको लिखा है जे डी रेडक्लिफ ने। सिक्स लेसन है वोमेन्स एजुकेशन, इसको लिखा है डॉक्टर एस राधाकृष्णन ने। सेवेंथ लेसन है द हेरिटेज ऑफ इंडिया, इसको लिखा है ए एल बॉशम ने। अब हम आपको फर्स्ट पैसेज की तरफ ले चलते ले चलते हैं। इन्हीं सेवन लेसन में से आपको एक पैसेज करना होता है जो कि एग्जामिनर पर पहला प्रभाव डालता है। क्या डालता है कि बच्चे को जैसे ही एग्जामिनर ने पहला पन्ना खोला, देखा बच्चा रेफरेंस की स्पेलिंग गलत लिखता है। आपको क्या करना है, रेफरेंस की स्पेलिंग अच्छे से याद कर लेना है। अब मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे से रेफरेंस की स्पेलिंग याद करवा देती हूँ। क्या करना है, R E F E R E N C E, reference means संदर्भ। अब ये संदर्भ के लिए टू मार्क्स अलॉटेड हैं, और जबकि चाहे जिस जो है लेसन से पैसेज आ जाए, अब हमको सेम एक ही जैसा लिखना है, केवल लेसन का नाम और राइटर का नाम बदलना होता है। अब क्या करना है, reference these lines have been taken from the lesson. किस लेसन से? A girl with a basket से, जैसे मैंने उठा दिया है आपको एग्जाम्पल के रूप में। रिटर्न, रिटर्न किया है, ग्रेट। अब यहाँ पर सब बच्चे क्या राइटर डाल देते हैं। अब मैंने एक अच्छा सा शब्द राइटर की जगह ऑथर लिख दिया है। ऑथर क्या है? लेखक, लेखक, ऑथर मीन्स भी लेखक, लेखक है विलियम सी डगलस। अब आपने इतना सा लिख दिया। अब ये सब चाहे जो भी पैराग्राफ आता है ये सब के लिए कॉमन है, आपको केवल लेसन का नाम बदलना है और राइटर का नाम बदलना है, और आपके ये टू में पूरे टू मार्क्स मिल जाते हैं। अब हम चलते हैं, आपको ले चलते हैं एक्सप्ले कॉन्टेक्स्ट की तरफ। कॉन्टेक्स्ट में हमें क्या लिखना है, हमें कॉमन कॉन्टेक्स्ट एक याद कर लेना है। जैसे कि कोई भी पैराग्राफ किसी भी लेसन से आता है तो हम वो नहीं लिखेंगे कि क्या लिखेंगे, इन दिस लेसन, इस पाठ में क्या लिखेंगे, इन दिस लेसन, इस पाठ में द ऑथर, लेखक ने, कौन से लेखक हैं, विलियम सी डगलस। क्या कर रहे थे विलियम सी डगलस ने पूरे पाठ में क्या किया, एक कॉमन चीज़ हम उठा के रख देते हैं। William C Douglas was travelling from New Delhi to Bareilly by train. William C Douglas ने न्यू दिल्ली से बरेली की बाय ट्रेन से यात्रा की थी। अब उन्हें क्या हुई, लेखक को एक नौ वर्ष की लड़की ने प्रभावित किया। A nine year old girl pressed the author to buy her basket. अब हमारा ये टू मार्क्स सुरक्षित हो गया अगर हमने थोड़ी सी मेहनत कर ली। इन दिस लेसन, कोई भी अगर लेसन आता है, हम कोई भी लेसन आता है उसमें से पैराग्राफ आता है, इन दिस लेसन लिख देंगे। इसके बाद हम आपको एक्सप्लेनेशन, आप क्या करिए कि एक्सप्लेनेशन की स्पेलिंग अच्छे से याद कर लीजिए। बच्चे वहाँ पर स्पेलिंग गलत कर देते हैं। E X P L A N A T I O N, explanation means अर्थ, इस पाठ का अर्थ क्या है। अब देखिए बच्चों, वहाँ पर पैसेज दिया ही रहता है। अब आपको क्या ट्रिक अपनानी है कि आप लिख दीजिए इन दीज एबव लाइंस, इन ऊपर की पंक्तियों में क्या क्या लिखना है आपको, इन दीज एबव लाइंस, ये सब के लिए कॉमन लिख देना है। द ऑथर, लेखक, सम्स अप मने एकत्रित करता है। क्या करता है एकत्रित, हिज व्यूज, अपने विचार, किसके बारे में, अबाउट द किसके बारे में? अबाउट द इंडियन, यहाँ पर जैसे इंडियन के बारे में किया है। अब दूसरा लेसन ले, ऐसे के अगर थर्ड लेसन ले लेते हैं तो उसमें क्या सीक्रेट ऑफ हेल्थ के बारे में आप लिख दीजिए। बस इसी तरह से लिखना है। इसके बाद आप दो तीन जो है, जो है सेंटेंस आप उसी जो ये पैराग्राफ दिया रहता है उसमें से उतार दीजिए। और, और आप क्या करेंगे कि आपका इस तरह से रेफरेंस, कॉन्टेक्स्ट और एक्सप्लेनेशन एक अच्छे से प्रिपेयर हो गया और आपको आठ में पूरे आठ मार्क्स आप प्राप्त कर लेते हैं। इसी तरह से आप थोड़ा सा अगर बेहतर कर सकते हैं तो आप प्रयास करें, आपके अच्छे से अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय। हम आपके लिए इसी तरह से सरल सरल वीडियोज़ लाते रहेंगे। Bye bye, take care.